आज के समय में सभी को धन चाहिए, धन प्राप्ती के लिए सब लोग जाने क्या क्या करते हैं आईए जानते हैं कि धन प्राप्ती का सही मार्ग क्या है एक कहानी मैं आप लोगों से शेयर करना चाहूँगे एक दिन एक औरत अपने घर के बाहर आई और उसने तीन संतों को अपनी घर की सामने दीखा वहे उन्हें जानती नहीं थी औरत ने कहा कृपया भीतर आएए और भोजन करिये संत बुले क्या तुम्हारे पती घर पर है औरत ने जवाब दिया नहीं वहे अभी बाहर गए है संत बोले हम तभी भीतर आएंगे जब तुम्हारे पती घर पर हो शाम को उस औरत के पती घर आए और औरत ने उन्हें सब बाद बताई औरत के पती ने कहा जाओ और उनसे कहूँ कि मैं घर आ गया हूँ और उनको सआदर बुलाओ औरत बाहर गई और उनको भीतर आने के लिए कहा संत बोले हम सब किसे भी घर में एक साथ नहीं जाते औरत ने पूछा पर क्यों? उनमें से एक संत ने कहा मेरा नाम धन है फिर दूसरे संत की और इशारा करके कहा इन दोनों के नाम सफलता और प्रेम है हमें से कोई एक ही भीतर आ सकता है आप घर के अन्य सदस्तियों से मिलकर तै कर ले कि भीतर किसे निमंतरित करना है औरत ने भीतर जाकर अपने पती को यह सब बताया उसका पती बहुत प्रसन्न हो गया और भूला यदि ऐसा है तो हमें धन को अमंतरित करना चाहिए हमारा घर खुशियों से भर जाएगा लेकिन उसकी पत्नी ने कहा मुझे लगता है कि हमें सफलता को अमंतरित करना चाहिए तबी उनकी बेटी दूसरे कमरे से सब सुन रही थी वह उनके पास आई और बोली चाहिए प्रेम से बढ़कर कुछ भी नहीं है माता पिता ने कहा तुम ठीक कहती हो हमें प्रेम को ही बुलाना चाहिए और अगर के बाहर गई और उसने संतों से पूछा आप में से जिनका नाम प्रेम है वे कृपया घर में प्रवेश कर भुजन क्रहन करें प्रेम घर की और बढ़ चले बाकी दो संत भी उनके पीछे चलने लगे औरत ने अस्चरे से उन दोनों से पूछा मैंने तो सर्फ प्रेम को अमंत्रित किया था आप लोग भीतर क्यों जा रही है उन में से एक ने कहा यदि आपने धन को या सफलता में से किसी एक को अमंत्रित किया होता तो किवन वही भीतर जाता आपने प्रेम को अमंत्रित किया है प्रेम कभी अकेला नहीं जाता प्रेम जहां जहां जाता है धन और सफलता उसके पीछे जाते हैं गोरी जैश्री राधे राधे